प्रदेश में गर्मी के साथ साथ पानी की किल्लत भी बढ़ती जा रही है, जिसके चलते जनता बूंद बूंद पानी के लिए मोहताज हो गई है। हल्द्वानी में लोगों ने पेयजल किल्लत से परेशान होकर जल संस्थान के अधिशासी अभियंता का घेराव किया और जल्द से जल्द पानी की सप्लाई दुरुस्त करने की मांग की। गुस्साई जनता ने कहा कि पिछले करीब एक माह से इन इलाकों में पानी की बूंद तक नहीं है।
हमें एक और आश्वासन दिया, पिछली बार आश्वासन दिया था, नहीं हुआ काम, आज फिर आए, क्योंकि रमज़ान के दिन चल रहे, भीषण समस्या पानी की चल रही है, तो बर्दाश्त नहीं हुआ। उसके बाद पहले हम माननीय विधायक इंदिरा हृदय जी से मिले, उनको अपनी समस्या से अवगत कराया, उन्होंने कुछ दिशा निर्देश दिया इनको। उसके बाद हम फिर आज मिले हैं अधिकारियों से, आज फिर हमें एक आश्वासन मिला है। अब देखते हैं अगर आश्वासन इनका कामयाब होता है, कह तो रहे हैं कि हम आते हैं, करते हैं, देखते हैं। हमारी कोई मांग नहीं, हमारी मांग सिर्फ यह है कि जो टेक्निकल प्रॉब्लम वहाँ से, पानी पूरा है, पानी पूरा है ट्यूबवेल में, सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन की समस्या है। उस समस्या को समाधान करने के लिए इनको वहाँ अपना अमला लाना पड़ेगा, उसमें ये हीला हवाली कर रहे हैं। एक बार आ जाते तो समस्या बहुत बड़ी नहीं है, सिर्फ इनकी लापरवाही है। लापरवाही अगर ये नहीं करेंगे, ईमानदारी से अपना काम करेंगे, पानी हम लोगों को मिल जाएगा।
वहीं पेयजल संस्थान के अधिशासी अभियंता का कहना है कि पानी की किल्लत को दूर करने के लिए पाइपलाइन को सही किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने बताया कि पानी का दुरुपयोग भी पानी न मिलने का एक बड़ा कारण है।
के थे उजाला नगर में एक लाइन जो हमने बाल लगा के सही करी थी, उसके बाद जो दूसरी लाइन उनकी धोबी घाट ट्यूबवेल से चलती है वो दो इंच की लाइन है और दो इंच की लाइन में जो कनेक्शन है वो बहुत ज़्यादा है और पानी का जो है दुरुपयोग भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसकी कारण शनि बाज़ार से नीचे का जो एरिया है वहाँ पानी कम पहुँच रहा है। तो उन लोगों का ये कहना था कि सर हमारी लाइन जो है ऊपर से चार इंच की अगर कर देंगे तो हमें पानी पर्याप्त मात्रा में मिल जाएगा। तो अभी वर्तमान में नए काम के लिए आचार संहिता लगी हुई है, तो ये काम अभी नहीं किया जा सकता, लेकिन हम उनमें वाल्व लगाकर गलियों में पानी को कंट्रोल करके नीचे जो है पानी की मात्रा बढ़ाएंगे, जिससे उनको पानी मिल जाएगा।
ये गुस्सा इसलिए भी है क्योंकि इससे पहले भी स्थानीय लोगों ने अर्धनग्न अवस्था में पानी की किल्लत को लेकर जल संस्थान के आगे नारेबाजी की थी और प्रशासन ने आश्वासन देकर इनको चुप करा दिया था। अब देखना यह होगा कि प्रशासन कोई ठोस कदम उठाती है या आश्वासन पर आश्वासन ही देती है। हल्द्वानी से तारा जोशी की रिपोर्ट।